हेलो व्यूअर्स, आज हम Tata Signa BS6 की DPF regeneration करेंगे विद Jaltest V9। ये हमारे पास एक Signa BS6 गाड़ी आई है या डंपर आई है, जिसमें एक्चुअली गाड़ी लीन फॉर्म मोड में चली गई या फिर बोल सकते हो गाड़ी पिकअप नहीं ले रही है। तो जब हमने इसके क्लस्टर में देखा तो यहाँ हमने देखा कि गाड़ी Regeneration रिक्वायर्ड जो ये आ रहा है ये मांग रहा था और रीजन की लाइट ग्लो कर रही थी। अब Regeneration क्या है सबसे पहले वो थोड़ा हम जान लेते हैं। तो ये कंप्लीट आपका BS6 SCR system है। इंजन आ गया, ECM आ गया, DOC, DPF और उसके बाद आपका SCR catalysis का। तो ये रीजन क्या होता है, क्यों करते हैं हम? ये जो एग्जॉस्ट गैसेस आती है जैसे आपको दिख रहा है, वो DOC, DPF होने के बाद SCR होके फिर बाहर निकलती है, मतलब जो नॉक्स है न्यूट्रलाइज होने के बाद बाहर निकलती है। अब क्या है, जो ये DPF है, जो पार्टिकुलेट मैटर जिसको हम लोग बोलते हैं या फिर आप बोल सकते हो सूट कंटेन या सूट मास, वो जो PM matters है वो DPF में जमते रहते हैं कुछ इस तरीके से। तो ये क्या होता है, जब ये सूट मास का क्वांटिटी बहुत ज़्यादा हो जाता है तभी क्या होता है, गैसेस बाहर निकलने में दिक्कत होती है। तो हमें जो Regeneration प्रोसेस है उस प्रोसेस को करके ये जो सूट मास है DPF के अंदर कुछ इस तरीके से बर्न करना होता है या फिर जला डालना होता है। तो इसका प्रोसेस क्या है, आपको एक तो होता है आप बटन से कर सकते हो या फिर आप डायग्नोस्टिक टूल के द्वारा कर सकते हो। तो Regeneration करने के लिए सबसे पहले तो हमें अपना जो ये Jaltest का स्कैनर है इसको कनेक्ट करेंगे, क्योंकि जो इसका बटन था वो बटन सही से वर्क नहीं कर रहा था। जैसे आप देख रहे थे कि ऑलरेडी क्लस्टर में रीजन रिक्वायर्ड का आ रहा था आपका वार्निंग, तो हम सीधा मेजरमेंट वाले ऑप्शन पे जाएंगे और देखेंगे कि इस गाड़ी में कितना अमाउंट ऑफ सूट मास या PM particulate matters कितना जमा हुआ है। तो diesel particulate filter soot level हम देख लेते हैं। तो यहाँ आप देख पा रहे हो कि 1259 मिलीग्राम्स आ रहा है और वार्निंग की लाइट भी साइड में आ रही है। तो अब हमें क्या करना है, सबसे पहले Regeneration का प्रोसेस करने से पहले एक तो है आपको गाड़ी बिल्कुल सेफ जगह में पार्क करनी होती है और उसके बाद गाड़ी को स्टार्ट करनी है। स्टार्ट करने के बाद हम चलेंगे मेंटेनेंस वाले ऑप्शन पे। मेंटेनेंस वाले ऑप्शन में जाने के बाद हमें जाना है PARTICULATEFILTER REGENERATION पे, फिर प्रोसीड करना है।
DPF regeneration start करने से पहले सबसे पहले तो आपको ये सारे इनिशियल कंडीशंस देखना होता है। अगर सारे मैच करते हैं उसके बाद ही आप प्रोसीड करोगे। अब यहाँ आप देख पा रहे हो कि जो प्रोसेस है वो स्टार्ट हो गया है और इस टाइम आपका जो इंजन RPM है फ्रिक्वेंटली वेरी करता रहेगा, वो ऑटोमेटिकली कंट्रोल है। तो उस टाइम आपको ध्यान रखना है कि कोई मिस हैपनिंग या फिर कोई छेड़खानी ना हो ड्यूरिंग that time. तो इस तरीके से आप देख पा रहे हो DPF regeneration अभी चल रहा है। तो ये जो Regeneration का प्रोसेस है ये ऑलमोस्ट 40 to 1 our तक कभी कभार लग जाता है डिपेंडिंग ऑन सूट मास। तो इस टाइम के दौरान आपको कुछ नहीं करना होता है, ये जो प्रोसेस है ऑटोमेटिकली कंट्रोल है, पूरा कंट्रोल आपका स्कैनर करेगा। उस टाइम इंजन के RPM very करना या फिर जो भी करना है वो ऑटोमेटिकली कंट्रोल करेगा अपने हिसाब से। तो जैसे ही ये प्रोसेस कंप्लीट होता है तो कुछ इस तरीके से आएगा आपका एक्चुएशन सक्सेसफुली कंप्लीटेड। जैसे कंप्लीट होगा आपका ये प्रोसेस तो कुछ इस तरीके से एक ग्राफ आ जाता है कि ड्यूरिंग the process आपका जो पैरामीटर्स था वो किस तरीके से वेरी या फिर चेंजेस या फिर कैसा था। अब हम प्रोसीड करेंगे, वापस बैक करेंगे और एक बार देख लेंगे कि कोई कोड अलग से एक्टिव हुआ कि नहीं। तो यहाँ देख पा रहे हैं कि कोई कोड है नहीं गाड़ी में। तो फिर उससे हम वापस चलेंगे मेजरमेंट वाले ऑप्शन पे और देखेंगे आफ्टर जो हमने ये Regeneration प्रोसेस किया उसमें जो सूट लेवल या फिर जो PF quantity है वो कुछ कम हुआ कि नहीं। तो यहाँ आप देख पा रहे हो कि 1259 मिलीग्राम से अभी 209 मिलीग्राम्स इसका जो सूट लेवल है नीचे आ गया और जो वार्निंग की साइन थी साइड में वो भी चली गई। और जब हमने वापस क्लस्टर में देखा इसकी गाड़ी की, एक बार इग्निशन ऑफ करके ऑन करने के बाद, तो इसमें जो रीजन रिक्वायर्ड और जो DPF की लाइट आ रही थी वो भी आपका रिमूव हो गया था।